नमस्कार किसान भाइयों, Super Crop के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम चर्चा करेंगे कि आपको बैंगन की खेती किस प्रकार करनी है, कितना उसमें बीज रखना है, कौन सा बीज आपको प्रयोग करना है, लगाने का सही समय कौन सा, उसमें कौन कौन सी मुख्य जो समस्याएं वो आती है उसके खेती करने में। तो इन सभी बातों पर आज इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। अगर आप भी बैंगन की खेती करना चाहते हो किसान भाइयों, तो इस वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखिए। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात आती है कि बैंगन आता कितने तरह का। मार्केट में आप जाते हो तो आपको अलग अलग साइज़ के बैंगन मिलते हैं। तो उसमें क्या होता है, एक तो राउंड शेप वाला आता है कि बिल्कुल गोल होता है, एक थोड़ा ओबलोंग थोड़ा सा लंबा आपको दिखाई देगा, और तीसरा क्या होता है बिल्कुल छोटा साइज होता है उसका। तो तीन तरह के जो बैंगन है वो मार्केट में आपको मिलते हैं। तो उनके जिस तरह का आप लगाना चाहते हो तो उसी के अकॉर्डिंग आपको जो वैरायटियों का वो सिलेक्शन करना है। अब बात आती है कि वैरायटी कौन सी लेनी है। तो वैरायटियों में फिर किसान भाइयों आपको क्या है कि मार्केट में आपको एफ वन हाइब्रिड मिल रही है, अच्छी कंपनी का आपको जो हाइब्रिड है वो लेके आना है। और पैसे के मामले में कोई कंजूसी नहीं दिखानी, क्योंकि मार्केट में आपको हाइब्रिड है वो पाँच सौ रुपये का भी मिल जाएगा, मार्केट में हाइब्रिड है वो आपको पंद्रह सौ रुपये का भी मिलेगा। पर आपको देखना है भी कौन सी कंपनी का, अच्छी कंपनी का लेके आओगे तो उसकी पैदावार भी अच्छी होगी और सौ दो सौ रुपये के चक्करों में आपको नहीं पड़ना है, क्योंकि जो अभी आप सौ दो सौ तीन सौ चार सौ रुपये जितने आप बचा लोगे एक पैकेट के पीछे, आप ठीक है, आपने अगर थोड़ी एरिया में लगाना है तो आप दस ग्राम की पैकिंग लेके आ रहे हो, बड़े एरिया में लेके आना है तो आप बड़ी पैकिंग लेके आओगे, तो जो आप उसमें क्या आप ठीक है बचा लोगे, पर उतना आपके पैदावार में भी नुकसान होगा। उससे जो अभी पाँच सौ सात सौ रुपये है उसके पीछे आप जीरो ऐड कर लो भी, वो हज़ारों में जाने वाला आपका। तो आपको क्या है कि बीज अच्छा लेके आना है किसान भाइयों, कोई भी फसल हो आप कुछ भी लगाओ, चाहे चाहे आप रबी खरीफ में जो मैं मुख्य फसलें लगा रहे हो, सब्जियां लगा रहे हो, जो मर्जी फसल आप लगा रहे हो, बीज आपको अच्छी क्वालिटी का हमेशा, बीज के मामले में कोई कंजूसी नहीं दिखानी, क्योंकि बीज किसान भाइयों एक मुख्य चीज़ है हमारे खेत की। बीज अच्छा तो सब कुछ अच्छा, अगर बीज घट गया तो ऊपर चाहे कितना कुछ कर लो कुछ नहीं होने वाला। तो बीज आपको क्या है कि अच्छा लेके आना है किसान भाइयों। उसके बाद में वही बात करते हैं कि अगर आप एक एकड़ के अंदर लगाते हो तो आपको कितने एरिया के नर्सरी है वो लगानी पड़ेगी बैंगन की खेती के लिए। तो किसान भाई अगर आप एक एकड़ के अंदर बैंगन लगाना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक मरला जो जगह है वो चाहिए, अगर आप एक एकड़ के अंदर जो नर्सरी तैयार करनी है किसान भाइयों। भाई अगर बीज की बात करें तो आपको एक एकड़ के लिए चार तीन सौ से लेकर चार सौ ग्राम बीज है उसकी जरूरत आपको प्रति एकड़ के हिसाब से पड़ने वाली है बैंगन की। अब बात करते हैं कि इसकी नर्सरी लगती कब है, बैंगन लगता है। वैसे किसान भाइयों जो बैंगन की खेती है वो पूरे साल आपको की जा सकती है, पर अभी जो समय ये सबसे बेस्ट होता है, इसमें पैदावार आपको ज़्यादा मिलेगी, बाकियों में जितनी पैदावार है वो ज़्यादा नहीं मिलती। तो अब बात करते हैं अगर आप इस समय लगाना चाहते हो तो आपको क्या करना है किसान भाइयों कि अक्टूबर के अंदर आपको क्या है कि नर्सरी लगा देनी है और उसी नर्सरी को आपको क्या है कि नवंबर के महीने में अपने मेन खेतों के अंदर लगा देना है, या फिर आप नवंबर के अंदर नर्सरी लगाइए, उसी नर्सरी को फरवरी के खेतों के अंदर लगाइए, या फिर आप फरवरी के अंदर नर्सरी लगाइए और उसको अप्रैल खत्म होने से पहले पहले अप्रैल के आखिर तक आपको क्या है कि अपने खेतों के अंदर लगा देना, और आप जुलाई के महीने में आप नर्सरी है जो इसकी लगा सकते हो, उस नर्सरी को अगस्त के महीनों में अपने खेतों के अंदर ट्रांसप्लांट कर सकते हो। तो लगभग आपके पूरे साल आप बैंगन की जो खेती है वो कर सकते हो किसान भाइयों। वही बात करें कि खेत के अंदर जब आप लगाना है उसके लिए आपको क्या करना है किसान भाइयों, तो खेत में आपको जो इसकी स्पेसिंग है किसान भाइयों, जो कतार से कतार का जो अंतर है किसान भाइयों वो आपको रखना है लगभग सतासठ सेंटीमीटर के आसपास, और जो पौधे से पौधे का जो अंतर है किसान भाइयों वो आपको 30 सेंटीमीटर रखना है किसान भाइयों। अब बात आती है किसान भाइयों की जो नर्सरी है वो आपको कैसे तैयार करनी है। तो किसान भाइयों नर्सरी जैसे आप और फसलों में टमाटर में आप लगा रहे हो, अन्य फसलों में लगा रहे हो, सेम वही तरीका है। वैसे सलीगढ़ी खाद है वो आपको लेनी है, उसके अंदर मिलानी है। जो नर्सरी बेड तैयार कर रहे हो आप उसके अंदर फॉर्मल्डिहाइड का ट्रीटमेंट भी आप कर सकते हो ताकि आपके नर्सरी के अंदर जो भी बैक्टीरिया उसका अच्छे से खत्म हो जाए, मिट्टी बिल्कुल एकदम प्योर हो जाए, उसमें कोई चीज़ ना बचे। जो फॉर्मल्डिहाइड है उसका प्रयोग भी आप अपनी नर्सरी के अंदर जरूर करना है किसान भाई। जब फॉर्मल्डिहाइड का आप ट्रीटमेंट कर दो उसके बाद में नर्सरी को आपको बिल्कुल ढक के छोड़ देना है और उसको दो दिन तक ढके रहना। उसके बाद में जो ऊपर पोलोथीन आप सीट डाली वो हटा के उसको वापस जो मिट्टी है उसको कस्सी के सारे बिल्कुल आपको एक बार फिर मिक्स करना है और फिर आपको बेड तैयार करके उसके ऊपर आपको जो बिजाई है वो आपकी बैंगन के नर्सरी की करनी है किसान भाइयों। अब बात करते हैं कि इसके अंदर खाद कितनी डालनी है किसान भाइयों। तो खाद के अंदर आपको क्या करना है कि आपको जो यूरिया है वो आपको 55 किलो रखना है, एसएसपी है वो आपको 155 किलो रखना है, उसके बाद में एमओपी है किसान भाइयों वो आपको 12 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करनी है। और ये सभी जितनी यूरिया है, आपकी एसएसपी है, एमओपी है, ये आपको बिजाई के समय अपने खेतों के अंदर जो आपकी जो आप ट्रांसप्लांटिंग करोगे अपने खेतों के अंदर, उससे पहले अपने खेत के अंदर आपको डाल देने किसान। जब आप बेड करो तो उसी समय आप इसको डाल दो अपने खेतों के अंदर। वहीं बात करें अगर यूरिया, जैसे आपने क्या कि एक बार आपने बैंगन लगाया खेत में, एक बार बैंगन आपने तोड़ लिए पूरे खेत से, तो उसके बाद में आपको क्या है कि पचपन किलो यूरिया फिर से एक बार आपको डालनी है ताकि आपकी पैदावार है वो अच्छी हो किसान भाइयों। उसके बाद में अगर पानी की बात करें किसान भाइयों कि पानी हमें कितनी बार देना पड़ेगा इसके अंदर, तो लगभग क्या है कि 10 से लेके 15, जैसे आपने एक बार तो जब आप नर्सरी अपने उखाड़ के नर्सरी से पौधे हैं और खेत में जैसे लगाओगे इसको तुरंत बाद पानी तो आपको देना देना है। उसके बाद में अब क्या है कि 10 से 15 दिन बाद अगर आप सर्दी के टाइम पे अगर आप गर्मियों में लगा रहे हो तो उसका क्या है कि आपको जो हर वीक के बेस पे हर हफ्ते उसको पानी आपको देना पड़ेगा किसान भाइयों। अब बात करें इसके अंदर मुख्य समस्याएं क्या क्या रहती है, तो किसान भाइयों इसमें जो समस्या मुख्य आपकी क्या आती है, एक तो इसके अंदर आता है जैसिड, वो भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान करता है। हाडा बीटल आती है, वो भी नुकसान काफ़ी ज़्यादा करती है। तो brinjal shoot and fruit borer है वो भी आपके इसके अंदर नुकसान करता है। वाइट फ्लाई की भी समस्या इसके अंदर रहती है किसान भाइयों। उसके बाद में स्पाइडर और माइट्स की भी समस्या वो इसके अंदर रहती है। वहीं अगर बीमारियों के अंदर बात करें तो इसमें फोमोसिस ब्लाइट वो भी आपके ज़्यादा आती है। वाइट रोट की भी बैंगन की खेती के अंदर समस्या रहती है। लिटिल लीफ है उसकी भी समस्या इसके अंदर आती है किसान भाइयों। और रूट नोट नीमाटोड जो है उसकी समस्या भी आपको बैंगन की खेती के अंदर आपको किसान भाइयों देखने को मिलती है। किसान भाइयों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे Super Crop के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, साथ ही इस वीडियो को दूसरे किसानों तक शेयर करो ताकि उन तक भी जानकारी पहुंच पाए। धन्यवाद।